गुड इफनिंग फ्रेंट्स वल्कम तो मैं चाननों की महबत और आप देख रहे हैं हैं लफ वेट सोल लास्ट पार्ट में हमने देखा था कि जो समिती रहती है अब वो रुहानिका को पूरे तरीके से डेपलब करने पे लग जाती है उसको पढ़ाई में भी प्लस उसको स् चीज़ कहां से आ रहे हैं और वो इतना सादा चेंज कैसे हो चुकी है ये सब देन तो समिती की थी और समिती इस सब चीज़ों को बहुत सीश्ली लेकर रुहानिका को सिखा भी रही थी अब उसके आगे जब रात के 8 बज़े तक रुहानिका समिती प्लीज, मुझे जाना होगा. तब रुखानिका उसका हाथ पकड़ के बोलती है, देखो, आज रुख जा रहे हैं ही पर, मुझे अ्छा रग Prime applied, कि तुम मेरे साथ इहां पर रहोगी तो. तब इसमिती कहती है रुहानीका मुझे रुकना तो है बड़ तुम भूल गई हो मैं यहां नहीं रुक सकती हूँ और मैंने तुम्हें पहले भी कहाता कि मैं किसों की नजरों में नहीं आती हूँ और मैं नहीं चाहती कि मैं किसी की नजरों में आऊं प्लीज मुझे जाने दो तो रुहानिका बोलती है तुम्हें सिर्फ यही प्रॉब्लम है ना कि किसी की नज़ों में तुम्हें आना निये कोई तुम्हें देखना ले तो स्मिति कहती है हाँ तो कहती है तो कोई भी तो नहीं आएगा मैं प्रॉमिस करती हूँ मेरे रूम में कोई भी नहीं आएगा तुम सिर्फ मेरे रूम में मेरे साथ रहोगी तो समित्री स्माइल करते हैं बोलती अच्छा और अभी तुम्हें पता है आठ बज रहे हैं तुम्हारी डिनर करने का टाइम है जाओ डिनर करके आओ तो वह कहती हाँ हाँ मैं डिनर करके आती हूँ और मैं तुम्हारे लिए भी लेकर आ जाऊंगी उपर तुम यहाँ पर डिनर कर ले ना तभी Smithi कहती, no no, मुझे भूप नहीं लगी, तुम टेंशन ना दो, तुम सौफटी के लिए दूद लेकर आ जाना, तो कहती, तुम सौफटी के दूद पी होगी, तो Smithi एक्तम से भावे चड़ा कर फिवलती, क्या? तो कहती, मतलब तुम नहीं खाओगी, क्या? देखो, एक लाइफ में, मेरी ममी हमेशा से बच्पन में मुझे कहती थी, कि गाड़ी हो, या इनसान की बॉड़ी हो, दोनों को ज़रूरत पढ़ती है चीजों की, गाड़ी को जिस तरीके से फियूल की ज़रूरत पढ़ती है, उसी तरीके से हमारी बॉड़ी को चलने के लिए, ख अच्छो टाइप आखिर वो बच्ची ही रहती है बट फिर भी उसका और जादा मासूमियत बहुत दिख रही रहती है तब भी उसके आती है उसके गालों को खीचते बोलती है तुम बहुत क्यूट हो वेल मैं खाना पीना खाकर आई हूँ और मैं रात को डिनर नहीं करती हूँ क्यूकि मुझे भूख नहीं लगती है मैं एक ही टाइम खाती हूँ और अच्छे से खाती हूँ मुझे भूख नहीं लगती है तुम टेंशन ना दो तुम जाओ खुद खाकर आओ और मुझे जाना होगा मुझे जाने दो तभी रूहानिका उसका हाथ पकड़के बोलती है पीड़ी एक तो आप कभी भी आते हो कभी भी जाते हो पता है कभी कभर मुझे ऐसी वाली फिलिंग आती है कि जिस दिन मेरा मन करेगा, आपसे मिलने का, मैं कब मिलूंगे आपको, जैसे कभी आपको surprise देना मुझे, कि लाइक कि आप बैठे हो, जैसे आप मुझे एकदम surprise देते हो, कि मैं बैठी रहते हो, मेरे पीछे हाथ रखे, मुझे बोलते हो, कि क्या हो क्या, उस तरीके से मुझे कभी आपको surprise देना है, बट मैं तो जानती भी नहीं हो, आप कहां रहते हो, कहां हो, क्या हो, प्लीस स्मिती, समझो ना, रूहानी का कहती है, तो स्मिती कहती है, मैंने कहा न, जिस दिन तुम मुझे दिल से याद करोगी, उस दिन मैं तुमारे पास आ जाओंगी, और तुम महारा और मेरा connection न, सोल का है, तुम जब भी दिल से मुझे अपनी सोल से पुकारोगी, तुम मेरे तक बात बहुत जाएगी, इसलिए तुम्हे कभी भी टेंशन लेने की जरुवत नहीं है, कि तुम मुझे याद करो, मैं तुमारे पास ना हूँ, हाँ, हाँ, बाते बनाना कि क्या आप मेरे ले इतना करते हो तो, सुमिती हसती है और बोलती है, तुम मेरे ले करना चाहती हो, क्या करना चाहती हो, बहुत कुछ करना चाहती हो, लाइक पार्टी, आपके लिए, मैं पार्टी देना चाहती हो, आपको भार गुमना चाहती हो, और बहुत कुछ जो वो मैं ले लूँगी वक्त आने पर पर मुझे अभी सिर्फ तुमसे एक ही चीज़ चाहिए कि तुम अपनी बढ़ाई और अपने आपको डेपलब करो तुम बहुत प्यारी सोलो तुमारे पास पता है मैं क्यूं आई हूँ क्योंकि तुमने मुझे अट्रैक्ट किया है मैं हर किसी के पास नहीं जाती हूँ रुहानी का मैं वो इनसान हूँ जैसे ढूंडते रहते हैं पूरी दुनिया में लोग पर मैं किसी के हाथ नहीं आती मुझे पाना या मेरे गरीब आना किसी को अलाव नहीं है अट्रैक्ट किया, तुमने मुझे धूंड लिया, तुम्हारे पास जब बैठी थी न, तब मुझे न, दुनिया की सब से खुब सूरज वाली फीलिंग आई थी, तुम्हारा दिल इतना साफ है न, कि मैं क्या बता हूं, कि वो साफ दिल मुझे यहां तुम्हारे पास लेकर आया है, और तुम बहुत ब्यूटिफुल हो, इंसाइड और आउटसाइड बोथ, इसलिए मैं तुम्हारे पास हूं, और मैंने कहा न, कि मुझे लोग इसलिए नहीं देख पाते या मुझे, मुझे लोगों को दिखाना ही नहीं है खुद को, क्योंकि वो मेरे लायक नहीं हैं, जब तब मुझे उन लोगों के साथ वो फीलिंस नहीं आएगी, जब तब वो मुझे अट्राक्ट नहीं करेंगे, तब तब मैं किसी को नहीं दिखाऊंगी अपने आपको, ये मेरा रूल है, इसलिए मैं किसी को नहीं देखती, सिर्फ सिर्फ तुम है और तुमारी समिती, सच बोलू, आप जो भी बोलते हो ना, मेरे सर के उबर से निकलता है, मैं सच बोलू, आपकी इतनी हाइफाइल आते हैं, मुझे नहीं आती समझ में, अट्रैक करना, लेकर आना, बहुत कुछ है, मैं छोटी हूँ आप से, और मुझे आप अपनी भाशा में समझा र जिस तरीके से, आप respiratory सिस्टम मेरे तरीके से मुझे पढ़ाते हो, हर चीजम में ना, मुझे बच्चों की तरह पढ़ाते हो, ऐसे ही अपनी ये सारी बातें भी समझा दो, मुझे सच्ची में नहीं आरहा समझ में, आप कहना क्या चाह रहे हो? तीस तो स्मिती फिर से उसकी इसकी प्यारी मासूमियत को देखकर आगे आती है और उसके सर पे हाथ रखते हुए कहती है मैंने कहा ना जब तुम बड़ी होगी तब तुम समझ जाओगी तुम इतनी जल्दी क्या है समझने की पर अभी फिलाल तुम जाओ डिनर करो तो रुहानिता कहती है नहीं मुझे नहीं करना अब चले जाओगे छोड़के मैं नहीं जाना चाहती तो तब ही समिती कहती है अच्छा ठीक है बाबा मैं नहीं जा री कहीं पर जाओ तुम मैं यहीं बैटियों सॉफटी के साथ तो कहती पक्का ना तो समिती हसते वे कहती है हाँ बाबा पक्का जाओ तुम फिर समिती यहां से विंडो की तरफ देखने लगती है जैसी वो विंडो की तरफ देखती है उसे वहाँ पर उसका दोस दिखता है उसका दोस्त उसको हाय करके बोल रहता है स्मिती भी उसे हाय करती है उसका दोस्त उसे इशारों में पूछता है कि क्या तुम्हें आना नहीं है घर तबी वहाँ पर स्मिती हसते हैं कि नहीं आज नहीं कल मौन्डिंग में मैं तुम्हें मिलती हूँ तो उसका दोसों से बोलता है कि क्यूं तुम्हें पता है ना रात को बाहर स्टे करना अलाव नहीं है तो वो कहती है कि कभी काबार कुछ रूस को तोड़ने का मज़ा ही कुछ और होता है और वो एक सुकून देता है तो स्मृति अपने दोस सारी बाते इशारों में कहे जाएती वो भी इशारों में बात कर रहा था फिर वो इशारों में कहता है कि मैं उपर आऊं क्या तो भी स्मृति कहती है नहीं नहीं तुम मत आओ तुम जाओ यहां से तो उसका दोस्ट उसकी बात को सुनकर वहाँ से चला जाता है दूसी तरफ जो रुहानिका रहती है वो जल्दी जल्दी बहुत बहुत फास स्पीड में अपना डिनर कर रही रहती है तभी उसकी मॉम कहती है थांबा तुम इतनी तेज तेज क्यों खा रही हो थोड़ी शांती से खाओ बबा इतना ऐसे खाओगी गली में अटक जाएगा फिर डॉक्टर के पास लेकी जाना पड़ेगा तुम इतनी जल्द बाजी क्यों कर रही हो रुहानिका अराम से खाओ बच्चा कौन तुम्हें जल्दी बोल रहा है तो कैती मम्मा वो मेरा न थोड़ा सा हूमवर्क बचा है मुझे वो करना है और मैं जल्दी से खा कर चाओगा तब ही उसका भाई बोलता है अच्छा रुको मैं तुम्हारे रूम में चलता हूँ वैसे भी आज मैं तुम्हें वादा किया था कि मैं तुम्हें पढ़ाने में हेल्प करूंगा, बट मैं नहीं कर पाया, तो चलो मैं तुम्हारा हूंवर कंप्लीट करा देता हूं, तो उसकी मम्मी कहती है, हाँ कुनाल, अब तुम्हारी बेहन को तुम्हारी बेहन को तुम्ह कि अक्ति एक्तिर केẩnEntacje नहीं आप तो जानती है। मैं क्यों भीया को आरेसे मना कर रही हूं। आप तो जानती हो ना मेरे रूम के। तो उसी में को यार आता है कि हाँ उसकी और सी बारे कुश तो तब भी उसके मम्हानी का रहने दो वो खुद कर लेगी बाद में कुछ होगा तो बता देगी तो वो अपने मम्हानी की तरफ देखे बोलता है आप भी तो वो कहता है कि अरे बेटा उसको नहीं आएगा समझ में तो वो तुम्हारे रूम पर आ जाएगी समझने के लिए क्यों रूहानी का तो रूहानी का समाइल करते हुए बोलते कि हा ममा मैं भाईया के रूम में चली जाओंगी तो कहते है अच्छा की के चलो अब जल्दी से अपना खतम करो दिनर तो वो फटा फट दिनर खतम करती है फिर वो अंदर जाती है और एक गलास में दूड ले ले राद में पिएगी पर आचकल वो इतनी आलसी हो गई है कि रात को दूद पीने आती नहीं है इसलिए वो दूद लेकर जा रही है वहीं पर पी लेगी ममा ठंडा हो जाएगा तो कहते हाँ वो ठंडा पीने कि उसको आदत हो गई है ऐसी है वो आ जाएगी तुम टेंशन ना नहीं चाहते थे इसलिए कहीना कहीं दूर हो रहे थे पर स्मिती के आने पर जब स्मिती ने उसके अंदर की वो सारी चीज़े खूबियों को बाहर निकालना स्टार्ट किया जिससे लोग उससे री अट्राक्ट हो गए उसकी मौम हो या उसके भाई हो जो उनसे बात तक नह चाती है और अपने रूम पर और वो कैट के लिए दूद को एक बाउल में दालती और लग देती है थोड़ी देर तक रूहानिका इधर उधर देखती है तो उसे स्मिती नहीं रिखती है फिर रूहानिका को बहुत बुरा लगता है कि लगता है चली गई है तो वहाँ पर जैसी डोड ओपन होता है बातरूम का और बातरूम से स्मिती निकलती है रूहानिका टर्न होके एक्तम से स्मिती को हग करती है इस बार स्मिती को जब उसका हग करती है तो उसके अंदर की बेचैनी तरप सब फील होती है स्मिती को स्मिती थोड़ी देर तक उसे जब टच कर के रखती है तो उसकी बेचेन पने को देखती है यहाँ पर रुहानिका बहुत बेचेन हो रही थी बहुत जादा बेचेन हो गई थी वो स्मिति को एक मिनिट भी ना देखे तो बहुत जादा तडप रही थी वो और वो बस उसको थोड़ी देर ता हग करके ही रहती है यहाँ जब थोड़े 5-10 मिनित तक ऐसी रखने के बाद उसमें की दीरे से कहती है छोड़ो भी अब मुझे तो रुहानिका बोलती है मन नहीं है तो कहती है अरे बाबा छोड़ दो ऐसा अच्छा नहीं लगता है बाबा तो मुझे ऐसे टच करो तो कहती है ओ सौरी फिर ऐसी दूर हो ुप आज हो जाता है तो उसनी चोटा सा मतब घर टाइप का बनाया था इस्में वो सौनी को सुला देते है तो रुहानिका जो रहती है वो बैट पर अराम neur उ कि भी और उसके बाज्वमे स्मित्री रहती है एं स्मित्री और रुहानिका के बीचमेच के इस्टशन снटा पर पता नहीं क्यों रूहानिका को वे डिस्टंस अच्छा नहीं लगता है पर स्मिती हमेशा से थोड़ा दूर उसके साथ बैठती थी तो रूहानिका जब उसके करीब आती थी स्मिती थोड़ा और दूर हो जाती थी जैसी रुहानिका और पास आए स्मिती और दूर हो जाए फिर एक टाइम आ जाता है कि जहां पर दिवाल लग चुकी रहती है और स्मिती पूरे दिवाल के वहाँ पर हो जाती है और रुहानिका और से करीब आकर उसे साइट से हग करते हैं बोलती है और जब Smithy उसको देख रही रहती है तो Smithy थोड़ा सा distance maintain करना चाहती है जिसे कि वो जानती है कि इसके आगे बहुत कुछ problem होने वाली है पर वो रुहानिका को दूर भी नहीं कर पारी रहती है और Smithy के कंधे पर सर रखते हुए रुहानिका उसे दुनिया वर की बाते करती है एक comic book रहती है वो उसे open करके वो पढ़ रही रहती है Smithy उसको देखे जारी रहती है और रुहानिका रहती है वो comic पढ़ रही रहती है पढ़ते पढ़ते दोनों की कब आइकॉंटाक होता है पता ही निए चलता और जो रूहानिका रहती है वो सुर्टी के जब आइकॉंटाक देखती है तो उसे अलग सा खोस ही जाती है वो बहुत ज़ादा सुकून फील करती है एक अलग सा अट्रैक्शन होने लगता है रूहा रूहानिका को रूहानिका बहुत मासूम रहती है और वो उसको जब देख रही रहती है तो बहुत ब्यूटिफुल तरीके से फील कर रही रहती है उसको बड़ा अच्छा लगने लगता है उसे देखते देखते थोड़ी देर में समिती अपनी नज़े इधर से हटाती है और धीरे से हाथ को थपता पाके उसे बोलती है, सो चाव, रात हो गई हैं, तो वो अपनी comic book को side में रखती है रुखानी का, और समिथी के कंधे पर ही सर रख कर सो जाती है, समिथी कहती है, रुखानी का बैट बहुत बड़ा है, आप इधर जाकर सो जाओ, तो कहती है नहीं नही जो सुकून मुझे यहां कंधे पे मिलता है वो कहीं नहीं मिलता मुझे ऐसे ही सोना है तब इसमिती कहती है देखिए आप उधर सो जाईए मुझे ऐसे चिपको मत तो कहती है नहीं मुझे चिपकना है समिती बोलती है प्लीज रुहानिका को लगता है कि अगर वो नहीं मानेगी तो समिती गुस्ता हो जाईगी इसलिए वो थोड़ा दूर होती है पर वो हाथ नहीं छोड़ती है एक मिनिट भी समिती का हाथ नहीं छोड़ती है उसका हाथ को पकड़के वो सो जाती है थोड़ी देर में रात को सोती है जब वो सो रहे रहते हैं तो समिती को तो नींद आती ही नहीं है समिती इदर उदर देख रही रहती है जैसे वो लेटते हुए भी बहुत गंभीर सोच में डूबी हुई है जैसे वो सोच रही है कि इसके consequences होंगे क्या क्या समिती और रुहानिका का इस तरीके से मिलना सही है या क्या हो रहा है वो बहुत सोच रही रहती है थोड़ी देर में जो रुहानिका रहती है वो और करीब आकर पूरे तरीके से समिती के उपर चड़ जाती है अपना जो लैक रहता है वो स्मिति के उपर रख देती है और अपने हाथ से उसे और टाइट कर लेती है स्मिति देखती है तो स्मिति रुखानिका की इतना क्यूट मासूम सा चहरा देखे बिना रही नहीं पाती है वो भी उसे हक कर दिये, और उसे अपने सुला देती, तब Smithy भी अपनी आखे बंद करके सोने की खोशिश करती है। ऐसी पूरी रात बीच जाती है, जब सुभा होती है, तो रुखानिका उठती है, तो देखती है कि Smithy नहीं है। और स्मिती का एक नोट वो वहाँ पर देखती है, वो नोट ये रहता है, get ready and go to school, I will meet you at evening, तो पर जुहानिका बोलती है, ये क्या बात हुई, सुबह बिन से good morning बोले बिना ही चली गई, ये तो अच्छी बात नहीं है ना, पर मेरे साथ राद भर रुकी, यही काफी है, और मै कैसे बूल सकती हूँ, उनकी भी family है, और वो मुझसे इतने अच्छे से मिलती है, जुलती है, ये काफी है ना, मैं भी कुछ साथा demand कर देती हूँ कभी कवार, that is not good actually, या, समझना चाहिए मुझको भी, मैं भी कितनी बड़ी stupid हूँ, चलो मैं जाती हूँ, उठ जाती हूँ नहा लेती हूँ, और ऐसे कहके रुहानिका उठ जाती है, और नहाने चली जाती है, नहाते टाइम वो softy को भी नहलाती है, और उसको भी नहलाकर बिठाती है, यहाँ पर ready हो जाती है, वो अपनी twice-wayce लेती है, और नीचे की तरफ से दियाती है, उसकी mom कहती है, कि तुमने सब कुछ तयारी कर ली, स्कूल के लिए तो कहती है, हाँ, फिर next day, sorry, फिर थोड़ी देर के बाद, वो स्कूल की तरफ चले जाते हैं, जैसी वो स्कूल की तरफ जाते हैं, तो रुहानिका की नसरे पूरे रास्ते भस स्मिती को ढून रही रहती है, जैसे कि उसका मन करता है कि स्मिती एक बार उसे दिख जाए, और वो इतने दिल से याद कर रही रहती है, कि जब काका उसे चार बाते पूछा रहते हैं, बिटा, क्या हुआ, क्या नहीं हुआ, वो काका की बातों को सुनी नहीं रही रहती, जैसे वो अंदर से बार बार स्मिती स्मिती पुकार रही यहां और वहां पर वो काका क्या बोल रहें, काका क्या समझा रहें, उससे कोई फर्रक नहीं परता है। रुपूल की तरफ वह जब पूरे तरीके से पहुट जाती है, जब उतरती है तब परी उसके पास आकर बोलती है कि रुपषानी का तु ने हिंदी masa का सब्जेक्ट का किया तो कहती है हां मैंने पढ़ाई की है तो कहती है मुझे कॉपी दे अपनी तो रुहानी का अपनी कॉपी दे रहती है और वहीं परी जाके एक कोने पर बैठ के ना वो फटा-फट कम्प्लीट कर रही रहती है रुहानी का तब बहुत अकेला फील करती है क् परी ही उसकी से वैक ऐसी दोस्ती जो बहुत करीबी थी और वो किसी से बाद भी नी कर दी तब रूहानीका इदर अदर घूमते गूँते हुए जाती है और वह टेरिस की तरफ सली जाती है उसे टेरिस की तरफ अच्छा लगता है एक थंडी ठंडी हवाएं चल रही रहती है और मौसम भी उस समय ऐसा हो रहा था कि जैसे बरसात होने वाली है पर बरसात हुई नहीं थी उस दिन वो हराम से होती है थोड़ी देर में वो बहुत ठंडी-ठंडी हमाएं होती है महसूस कर रही रहती है और अपनी आँखे बन करके समिती को याद कर रही रहती है वो यह महसूस करती है कि वो हमेशे से यह सुनती थी समिती के मूझसे कि जिस दिर मुझे दिल से याद करूँ कि मैं तुमारे पास होंगी तो आज वो यह देखना चाहती थी कि उसके बोलने पर या उसके याद करने पर स्मिती उसको मिलेगी की नहीं तो ऐसी बैठी रहती है और बहुत दुल से याद करती है फिर देखती है इधा उदा तो स्मिती उसे नहीं दिखती है फिर वो कहती है ये सब कहानियों में होता है या तो फिर फिल्मों में होता है या फिर मेरी कॉमिक्स बुक में होता है कि किसी को याद करो और आ जाए मतलब काटून्स एंजल और गैजट्स मतलब डॉरी मॉन टाइप यह सब ना चीजे बुक्स में ही है रियालिटी तो को सो दूर है बहुत जादा अपसेट हो जाती है रुहानी का और जब जारी रहती है तो जैसी सिडियों से नीचे उतरती है वो सामने के सामने स्मिती को देखती है और स्मिती को जैसी देखती है तो स्मिती बोलती है चलो उपर तो रुहानी का स्माइल करते हुए एक्तम से टैरिस के उपर चली जाती है और उसको जैसी वो टैरिस पे माँ खड़ी होती है और स्मिती उपर आरी रहती है आती है स्टेयर से वैसी रुहानी का भाग कर एक्तम से टाइटली हग करती है जादा टाइटली हग करती है श्मृती को और स्मृती को टाइटली हग करते हुए बोलती है कि मैंने तो तुमें से याद किया था और तुम सीयसली आ गई तो स्मृती उसके हग को फील करती है और थोई देवा उसे अलग करके बोलती है मैंने कहा था ना, कि जब तो मुझे दिल से याद करोगी, तुम्हारी चीज़ें मेरे तक पहुछ जाएगी, तुम्ही यकीन नहीं था क्या, तो वो कहती है कि सच बोलू, फिल्मों में होता है, रियारिटी में तो ऐसा कुछ नहीं होता है, तो इसलिए यकीन तो नहीं था, पर अब हो गया है तो स्मिती हश्ते बोलती है बट मैं वो जो वादे करती हूँ वो वादे मेरे वेस्ट नहीं होते हैं और मेरे जो वादे हैं वो बहुत बहुत इंपोर्टेंट होते हैं मैं अपनी चीज़ों को फालतु का बरबाद नहीं करती हूँ तो कहती है हाँ and thank you for coming तो तब ही स्मृति कहती है तुमने मुझे इतने दिल से याद क्यों किया है तो कहती है पता नहीं तुम जब मेरे साथ रहती है मुझे अच्छा लगता है तुम सुबह सुबह मुझे good morning बोले बिना कैसे जा सकती हो तो कहती है इसमें good morning क्या बोलना है मैंने तुमें बताया था मैं तुमें evening में मिलूंगी लेकिन तुम इतना जादा तरीके से मुझे याद करे जा रही थी कि मुझे आना पड़ा तो तभी स्मिती जो रहती है उसका हाथ पकड़के रुहानी का वहाँ पर एक छोटा सा बैंच रहती है वहाँ बिठाती है और बोलती है स्मिती तुमें कैसे पता चल जाता है एक बात बताओ ना तुमारे पास टैली फोन है ना मोबाइल है ना कुछ है यह किस टाइप आ कनेक्शन है तभी स्मिती स्माइल करते है बोलती है तैली पैथी बताए तो वह कहती है कि यह क्या होता है तो कहती है कि तुमारा हो मेरा कनेक्शन तैली पैथी जैसा है तुम दिल से और दिमाग से मुझे याद करोगी मैं यहां से कैच कर लूँगी टैली पैथी उन लोगों को ही समझ में आती है जो लोग का फोकस या जिसका मेडिटेशन बहुत साथ स्ट्रॉंग होता है और इनमें से मेरा तो है इसलिए मैं तुम्हारे दिल की बात समझ जाऊंगी लेकिन तुम मेरे दिल की बात कभी नहीं समझ पाओगी क्योंकि तुम अभी बच्ची हो और तुम्हें ये सब जानने के लिए बहुत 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 नहींट करनी पड़ीगी तो रोहानी का बोलती है मुझे तुमारे जैसा बनना है स्मार्ट, इंटेलिजेंट और टैलीपैथी भी सीखनी है कि तुम जिस तरीके से लोगों की मन की बात जान जाती हो मुझे भी जानना है प्लीज मेरी हेल्प करो मुझे अपने जैसा बनाओगी तभी स्मिती एकदम से खड़े होके बोलती है रोहानी का सबकी अपनी अपनी अलग आइडेंटिटी होती है सबकी अपनी खुद का अस्तित्व होता है मैं तुमें मेरे जैसा कभी नहीं बनाना चाहूंगी और मैं नहीं चाहूंगी कि तुम मेरे जैसी बनो कभी हाँ पर मैं ये कोशिश दरूर करूंगी कि तुम एक बहुत अच्छी इंसान बनो और तुम कभी मुझसे ये नहीं बोलोगी कि तुम्हें मेरे जैसा बनना है इस चीज का वादा करो मुझसे रुहानी का जब ये बाते सुनती है तो वो कहती है फिर से मेरे सर के उपर से बाते जा रही है फिर मेरे सर के उपर से गया आपने क्या बोला स्मिती बोलती है कि रुहानिका मैं तुम्हें अभी कुछ भी नहीं समझा सकती हूँ बस तो जितना मांग रही हूँ वो दे सकती हो क्या तो रुहानिका बोलती है हाँ दे सकती हूँ तो स्मिति हसते हैं बोलती है लाओ तो और वो अपना हाथ आगे बढ़ाती है तब ही रुहानिका उसके हाथ में हाथ रखते है पक्का दिया तो कहती है ओके चलो अब मुझे जाना होगा तुम जाओ क्लास में और पढ़ाई करो अच्छे से ये बोलकर स्मिति महां से जादी रहती है पर उसके जाने से पहले वो बोलती है रूहानिका को कि तुम क्लास में जाओ तुम लेट हो जाओगी जल्दी जाओ तो रूहानिका बोलती है साथ में चलो ना तो कहते हैं नहीं साथ में कभी नहीं जा सकते हैं तो मैंने पहली बोला है मुझे किसी के सामने आना पसं नहीं है जाओ रुहानिका और ऐसे बोलकर स्मृति जब ये बोलती है तो रुहानिका को समझ में आता है कि वो बहुत बहुत जादा you know serious होके बोल रही है रुहानिका भी जादा अर्ग्यू नहीं करना पसंद करती है चुप चाप रुहानी का और समिठी तुरंत आ जाए आप सब के मन में भी बहुत सारे सवाल जवाब हो रहे होंगे कि ऐसा क्या connection है और ऐसा क्या है मेरे साथ बने रहिए अगले कुछ episodes में जानने के लिए तब तब के लिए बाई बाई टेक क्या और गुट नाइट